नमस्ते छात्रों, आज हम एक सुंदर सी कविता देखने वाले डॉक्टर कुलभूषण लाल मखीजा, इन्होंने लिखी हुई सुंदर सी कविता आज हम देखने वाले जीवन। क्या? जीवन। तो आपको तो पता ही है, जीवन मैंने कहा है, जब आपका जन्म होता है, जन्म से आपके अंत तक का जो बीच का जो समय होता है, जब आप आपके जीवन में तरह तरह के संकट तरह तरह के अनुभव, जो भी खुशियाँ हो, कभी गम हो, ये सारी की सारी चीज़ें आती है, इसे हम जीवन कहते हैं। तो देखिए, हिंदी सुलभ भारती कक्षा पाँचवीं कक्षा की आज हम डॉक्टर कुलभूषण लाल मखीजा इन्होंने लिखी हुई सुंदर सी जो कि कविता आज हम देखने वाले जीवन। देखिए, सबसे पहले मैं आपको बता दूं, ये कविता का परिचय मैं सबसे पहले करवाना चाहता हूँ। जीवन केवल सांस लेने का नाम नहीं है छात्रों, तो जीवन चलने और आगे बढ़ने का नाम है। हमें इच्छा, हमें अच्छे गुण जो आपकी इच्छाएं होती है उसे अपनाना चाहिए। उसके बाद हमारे जो विचार है उच्च होने चाहिए, हमारी बोली मीठी होनी चाहिए। और यही ये कविता के माध्यम से डॉक्टर कुलभूषण लाल मखीजा इन्होंने ये कविता के माध्यम से आप तक एक संदेश, एक मैसेज आप तक भेजा है छात्रों। तो आज हम सबसे पहले देखेंगे ये कविता में आने वाले शब्दार्थ। देखिए, कल मैंने आपको दो सवाल भी पूछे थे छात्रों, अपनी दिनचर्या बनाओ और मुझे सुनाओ, पहला सवाल पूछा था। उसके बाद दूसरा सवाल पूछा था, तुम्हारी माँ तुम्हारे लिए क्या क्या करती है ये बताओ। ये भी मैंने दो सवाल पूछे थे। आज भी मैं कुछ सवाल पूछने वाला हूँ, लेकिन सबसे पहले हम शब्दार्थ के लिए तरफ जाएंगे। देखिए, जीवन, जन्म और मृत्यु के बीच का जो समय है उसे जीवन कहा जाता है छात्रों। उसके बाद टिक टिक, घड़ी के कांटों की आवाज़, घड़ीनुमा यानी घड़ी के अनुसार, नित्य यानी हमेशा, कण मिट्टी का एक मिट्टी का एक सूक्ष्म कण, उसके बाद अपनत्व यानी अपनापन, उसके बाद देखिए प्रणाम, नमस्कार, उसके बाद विशाल, बड़ा, सहनशील, सहन करने की स्वाभाविक क्षमता रखने वाला व्यक्ति, और धरती यानी जमीन। ये थे डॉक्टर कुलभूषण लाल मखीजा इन्होंने लिखी हुई जीवन जो कविता है, ये कविता के ये शब्दार्थ छात्रों। तो आज हम कविता का सरल अर्थ देखेंगे, यानी हर पंक्तियों का अर्थ देखेंगे। आज हम पढ़ेंगे जीवन। क्या पढ़ेंगे हम छात्रों? तो जीवन। मैं हर पंक्तियों का आपको अर्थ बताऊंगा, लेकिन सबसे पहले आपको ये जो सुंदर सी कविता है, ये कविता मुझे आपके आपको गाकर सुनानी है छात्रों। तो देखिए, मैंने कल आपको गाकर बताई थी, ले, लेकिन आज हम हर पंक्तियों का अर्थ देखेंगे। तो पेज नंबर 28 निकालना है आपको छात्रों, और 28 पर हम चलेंगे जीवन की तरफ। देखिए, जीवन है चलने का नाम, करना कभी नहीं विश्राम। देखिए, दो पंक्तियों का अर्थ बताता हूँ। सबसे पहले जीवन है चलने का नाम, सबसे पहले मैंने शब्दार्थ में भी दिया था। जीवन यानी क्या? जब आपका जन्म होता है, जन्म से अंत तक कि जो बीच का जो समय है, जब जिस प्रकार आप समय बिताते हो, तो वो बीच का जो समय होता है उसे जीवन कहा जाता है। जीवन है चलने का नाम। देखिए, करना कभी नहीं विश्राम। आप जब आपका जन्म जब से होता है तब से लेकर आपके अंत तक आपको कभी भी विश्राम नहीं करना चाहिए, आराम नहीं करना चाहिए। देखिए, मैं बताता, आलसी जो बनकर पड़े पड़े कुछ लोग आराम करते हैं, बराबर है। देखिए छात्रों, आलसी बनकर पड़े पड़े आराम करना जीवन उसे नहीं कहलाता है, या उसे हम जीवन नहीं कहलाते। सही बात है छात्रों। देखिए, जब कुछ लोग क्या करते हैं, आलसी बनकर क्या करते हैं, नहीं मेरे पास बहुत सारा धन है, बहुत सारी खेती है, बहुत सारा पैसा है, फिर वो क्या करते हैं, आलसी बन जाते हैं। फिर सिर्फ उनका क्या एम होता है, तो उनका यही एक एम होता है, आलसी बनते हैं और पड़े पड़े सिर्फ आराम करते हैं, बस। उसे जीवन कहलाते हो आप? तो बिल्कुल नहीं, वो उसे जीवन नहीं कहलाते। देखिए, जीवन किसे कहलाते? तो हम जीवन में हमेशा चलते रहना, या अर्थात क्या, तो आपको हमेशा श्रम करते रहना चाहिए। देखिए, जब आपका जीवन है, किसे किसे जीवन का, देखिए जीवन है चलने का नाम। जीवन किसे कहा जाता है? उसे जीवन कहा कहा जाता है क्या? वो आलसी बनते हैं, सिर्फ पड़े पड़े आराम करना, उनके सुबह उठना, खाना खाना, सो जाना, दिन भर आराम कर जाना, उसे जीवन कहा कहा जाता है? तो बिल्कुल नहीं, उसे जीवन, जीवन है चलने का नाम। ये जो आपका जीवन है, जीवन किसे कहा जाता है? तो देखिए, जो विश्राम करने वाले जो आलसी लोग हैं उसे जीवन कहा जाता है क्या? तो बिल्कुल नहीं। तो हमें जो हम जीवन में हमेशा के लिए आपको क्या करना है, चल चलते जाना है। यानी आप कहोगे आप जीवन में चलते जाना है यानी क्या, उसका अर्थ क्या? तो उसका अर्थ ये है, तो आपका जब जन्म होता है तब से लेकर आपको श्रम करना है, मेहनत करना है, तभी आप आगे बढ़ोगे। तभी आप क्या बढ़ोगे छात्रों? तो आगे बढ़ोगे। देखिए, जीवन है चलने का नाम, करना कभी नहीं विश्राम। देखिए, जीवन है, आपको आराम करना है क्या? तो बिल्कुल नहीं, आपको हमेशा के लिए चलते जाना है, अर्थात श्रम करना है, मेहनत करना है, तभी आप आगे पहुंच पाओगे। आगे यानी कहाँ पहुंचना है आपको? तो देखिए, किसी को डॉक्टर बनना है, उसके लिए आपको क्या करनी होगी छात्रों? तो आपको पढ़ाई करनी होगी, तरह तरह की किताबें पढ़नी होगी, या किसी को अफसर बनना हो, किसी को पुलिस बनना हो, किसी को टीचर बनना हो, जो भी आपका एम है, जो भी आपका लक्ष्य है, वो लक्ष्य की तरफ आपको जाने के लिए आपको आराम करना है क्या? तो बिल्कुल नहीं। आपको क्या करनी होगी? मेहनत करनी होगी। आपको विश्राम करना है क्या? तो बिल्कुल नहीं। आपको आपके लक्ष्य की तरफ जाने के लिए आपको हमेशा के लिए मेहनत करनी पड़ेगी, श्रम करना पड़ेगा। ये दो पंक्तियों का अर्थ छात्रों। चलिए आगे की पंक्तियाँ देखेंगे। घड़ी सदा टिक टिक करती, रुकने का नहीं लेती नाम, घड़ी नुमा सब आगे बढ़ना, सूरज सा नित ऊपर उठना, कन कन में अपनत्व देख कर सबको दिल से करो प्रणाम। देखिए, बहुत सुंदर सी पंक्तियाँ डॉक्टर कुलभूषण लाल मखीजा इन्होंने लिखी हुई है। देखिए पहली पंक्ति का देखिए, घड़ी सदा टिक टिक करती, रुकने का नहीं लेती नाम। घड़ी देखिए छात्रों, आपने आपके हाथ में भी होगी, किसी के हाथ में है तो आप देख सकते हो, जो कि जो वॉच है आपकी, जो घड़ी है, वह घड़ी हमेशा टिक टिक करती है। टिक टिक करना है ना, जो घड़ी के बीच में होने वाले जो तीन कांटे, एक एक सबसे पहले होता है ताश कांटा, उसके बाद मिनट और सेकंड। तो तीनों के तीनों कांटे कभी कैसे बजते पता है आपको? ये सेकंड कांटा सबसे ज़्यादा बजता है, क्योंकि वो सेकंड के लिए गिरता है। तो कैसा बजता है? टिक टिक टिक, ये टिक टिक करता है यानी वो घड़ी की, वो कांटों की आवाज़। घड़ी सदा टिक टिक करती है। देखिए घड़ी कभी रुकती है क्या? नहीं, वो हमेशा के लिए टिक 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 टिक, यानी वो आगे बढ़ती है, कभी रुकती है? बिल्कुल नहीं। देखिए घड़ी घड़ी सदा टिक टिक करती, रुकने का नहीं लेती नाम। घड़ी हमेशा टिक टिक करती हुई चलती रहती है, कभी रुकती है क्या? तो कदापि नहीं रुकती। वो कभी रुकने का नाम लेती है क्या? देखिए आप कहोगे सर मेरी घड़ी रुक चुकी है, वह घड़ी इसलिए रुकी है क्योंकि आपका जो सेल है वह ख़त्म हुआ हुआ, लेकिन जो होने वाला जो समय है वह समय कभी रुकता है क्या? नहीं। आपका समय रुक जाएगा, लेकिन जो भी सारे संसार का जो समय है वह समय चलता ही जाएगा, आगे बढ़ता ही जाएगा, कभी रुकने का वह कभी नाम लेता है? कभी भी नहीं। देखिए घड़ी सदा टिक टिक करती, रुकने का नहीं लेती नाम। देखिए घड़ी के जो कांटे हैं वो हमेशा के लिए टिक टिक टिक, जिस प्रकार आप चलते हो रास्तों पर, कैसे चलते हो, जो कि आपके दोनों पैरों से आप जब चलते हो तो आपको वह पैर उसको रुकाना है आपको? तो नहीं, आपका जो राह है, जो आपकी मंजिल है, वो मंजिल तक पहुँचने के लिए आपको वही रास्तों पर चलना चाहिए, आगे की ओर चलना चाहिए, तभी आप आगे बढ़ सकते हो। वरना आप कहोगे हम एक जगह रुकेंगे और अपने मंजिल तक पहुँचेंगे, तो ऐसा होगा क्या? तो बिल्कुल नहीं। आपको विश्राम करना है क्या? तो नहीं। आप राह पर, अपने रास्तों पर चल रहे हो और बड़ा सा पेड़ दिखा, वहीं पर रुक गए, नहीं हम अपने मंजिल तक पहुँच जाएँगे, पहुँचोगे क्या? नहीं। इसलिए आपको विश्राम करना है क्या? तो नहीं। आप जब तक अपने मंजिल तक नहीं पहुँचते तब तक आपको रुकना नहीं है, आराम नहीं करना है, विश्राम नहीं करना है। देखिए ये दो पंक्तियों का अर्थ। आगे देखिए छात्रों, घड़ी नुमा सब आगे बढ़ना, क्या? घड़ी नुमा सब आगे बढ़ना, सूरज सा नित ऊपर उठना। घड़ी नुमा सब, देखिए जिस प्रकार घड़ी टिक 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 करती करती कभी वह रुकती है क्या? बिल्कुल नहीं, वह कभी भी नहीं रुकती है। और वही घड़ी के अनुसार, घड़ी नुमा यानी घड़ी के अनुसार, घड़ी के समान ही सबको आगे बढ़ते रहना चाहिए। देखिए छात्रों, घड़ी नुमा सब आगे बढ़ना, उसी प्रकार जो घड़ी है, घड़ी कभी रुकने का नाम नहीं लेती। घड़ी के समान आपको सबको आगे बढ़ बढ़ते रहना चाहिए, सारे संसार को आगे बढ़ते रहना चाहिए, तभी आप आपके मंजिल तक पहुँच जाओगे छात्रों। आगे की पंक्ति देखिए, सूरज सा नित ऊपर उठना, कन कन में अपनत्व देख कर सबको दिल से करो प्रणाम। देखिए सूरज की तरह, सूरज सा नित ऊपर उठना, सूरज की तरह निरंतर ऊपर उठना चाहिए। देखिए आपको तो पता है, जब सूरज, जब सुबह होती है, सूरज आपको जब चलता ही जाता है, चलता, कभी वह कभी रुकता है? आपको तो पता है जब कभी सूरज जब कभी रुक जाए तो संसार में सब तरफ जो संसार है, संसार पर रहने वाले सारे के सारे व्यक्ति, सर्व, सारे के सारे सजीव सृष्टि वो क्या हो जाएगी? ख़त्म हो जाएगी। कभी वह कभी रुकता है क्या? तो नहीं। फिर देखिए घड़ी के अनुसार हो या सूरज की जैसा नित्य, यानी हमेशा हमेशा, आपको पता है हमेशा क्या होता है? सुबह होती है। ऐसा होता है कि आज सुबह ही नहीं हुई है, तो ऐसा नहीं होता है। देखिए सूरज सा नित ऊपर उठना, जो कि हमेशा के लिए वह देखिए आपने जो भी जगह है वो जगह से वह हमेशा के लिए वह चलता ही जाता है, चलता ही जाता है, कभी वह रुकता नहीं है। देखिए आगे देखिए, सूरज सा नित ऊपर उठना, कन कन में अपनत्व देख कर, देवे देखिए हमें कन कन में अपनापन, जो कि अपनी जो मिट्टी है, आपको पता है जो ज़मीन है आपकी, वो ज़मीन ही अपनी माँ है, मिट्टी है, उनके जो कण हैं वो अपने हैं।
उन्हें अपनापन का अनुभव करना है आपको। और देखिए कन कन में अपनत्व देख, अपनत्व यानी अपनापन देखकर, जैसे कि ये जो मिट्टी है ये मेरी है, मेरी माँ है, इस समान आपको वह कण को सोचना है। सबको दिल से करो प्रणाम और चाहिए, और सबको सच्चे हृदय से आपको क्या करना है छात्रों, प्रणाम करना चाहिए। देखिए हमने आप नीचे की तीन पंक्तियाँ, सूरज सा नित ऊपर उठना, सूरज के जैसे आपको हमेशा के लिए नित्य यानी हर रोज आपको जिस प्रकार वो ऊपर उठता है उसी प्रकार आपको भी ये करना है। जैसे कि दो एग्जाम्पल बताए, घड़ी का एक और सूरज का एक। उसके बाद कन कन में अपनत्व देखकर सबको दिल से करो प्रणाम। और जिस प्रकार ये अपनी मिट्टी है, अपना ये अपनी अपनत्व यानी अपनापन है ये मिट्टी में, उसी प्रकार आपको सबको सच्चे दिल से, सब हृदय से आपको उनसे क्या करना है, प्रणाम करना है, नमस्ते करना है। देखिए छात्रों, आज हम यहीं पर रुकेंगे। आज हमने कितनी पंक्तियाँ देखी, देखिए मैं पढ़कर बताऊंगा फिर से। जीवन है चलने का नाम, करना कभी नहीं विश्राम, घड़ी सदा टिक टिक करती, रुकने का नहीं लेती नाम, घड़ी नुमा सब आगे बढ़ना, सूरज सा नित ऊपर उठना, कन कन में अपनत्व देख कर सबको दिल से करो प्रणाम। तो आज यहाँ तक ही देखेंगे, यहाँ तक हमने सारी की सारी पंक्तियों का अर्थ देखा है छात्रों। कल हम देखेंगे लहराना सागर से सीखो आसमान सा हृदय विशाल, सहनशील बन धरती जैसे मिलजुल करते जाना काम, जो चलता वह आगे बढ़ता, मेहनत कर पाता पदनाम, माँ जैसी हो मीठी बोली, मन में सच्चे उच्च विचार, अपने जैसा सबको जानो, सेवा का कर लो सुविचार, जीवन है चलने का नाम, करना कभी नहीं विश्राम। ये हम कल के वीडियो में देखेंगे छात्रों। आज यहीं पर रुकेंगे। Thank you.